दोस्तों, क्या आपको पता है कि आज हम जिस calculator के माध्यम से बड़ी से बड़ी गणनाओं को आसानी से कर लेते हैं, उसका आविष्कार सर्वप्रथम किसने किया था? तो चलिए जानते हैं। calculator का इस्तेमाल सत्रहवीं सदी से होता आ रहा है, लेकिन उस समय यांत्रिक calculator काम में लिए जाते थे, जिसका आविष्कार सर्वप्रथम विलहेल्म शिकार्ड ने सन 1642 में किया था और इसे ब्लेज पास्कल का नाम दिया गया था। तो आपको ये जानकारी जानकर कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।